हमने अपने पूर्व अध्यायों में प्रजनन के बारे में जाना था। हमने ये भी जाना कि प्रजनन से जुड़ी समस्याएँ क्या हैं। हमको ये भी पता है कि प्रजनन जो है इसकी इसके परिणाम स्वरूप जनसंख्या में वृद्धि होती है। जनसंख्या वृद्धि जो है वो एक विस्फोट के रूप में हुई है और हम ये जानते हैं कि ये हमारे लिए थोड़ा आ, मुश्किल सा दौर है, क्योंकि जनसंख्या जो है जिस तेज़ी से बढ़ी है उस तेज़ी से हमारे लिए जो ये संसाधन है वो नहीं बढ़े हैं। कहने का मतलब ये जो एक जनसंख्या वृद्धि है, इससे मनुष्य की संख्या में जो वृद्धि हुई है उससे संसाधन जो है जो वो इस्तेमाल करते हैं उनमें उसकी अपेक्षाकृत वृद्धि नहीं हुई है। अगर मैं आपसे पूछूँ कि मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएँ कौन सी हैं, तो आप कहेंगे रोटी, कपड़ा और मकान। जी हाँ, लेकिन मैं अगर ये कहूँ कि इनमें से कौन सी ऐसी दो मूलभूत आवश्यकताएँ हैं जिन्हें आप हटा सकते हैं या जिसके बिना एक दो दिन तो गुजारा हो सकता है, और एक ऐसी आवश्यकता जिसके बिना मनुष्य नहीं रह सकता, तो वो है भोजन। जी हाँ, हम भोजन के लिए अपने पर्यावरण पर आश्रित है। अब ये जो पर्यावरण से उत्पन्न सारे संसाधन हैं, इन्हीं से हम अपना भोजन प्राप्त करते हैं। कहने का मतलब कि ये संसाधन इतनी तेज़ी से हमें प्राप्त नहीं हो रहे हैं, या हम कहें कि हम उतने संसाधन नहीं जुटा पा रहे हैं जितने की मनुष्य की जनसंख्या तेज़ी से बढ़ रही है। अब इनके इन संसाधनों को बढ़ाने के लिए हमें कुछ ऐसी तकनीकों को खोजने की आवश्यकता है कि जो इस खाद्य की जो ज़रूरत है या जो रिक्वायरमेंट है उसे वो पूरा कर सके। मनुष्य ने ऐसी ही कुछ तकनीकें जो हैं उस पर नई कार्य नीतियाँ बनाई हैं जिसके फलस्वरूप कुछ हद तक हम इन मांग को पूरा कर सकते हैं। खाद्य नीति वृद्धि में जो कार्य नीतियों की हम बात कर रहे हैं उसमें हो सकते हैं कुछ इस तरह का एक पादप ऊतक संवर्धन, या हम इसमें जेनेटिक इंजीनियरिंग या जिसे अनुवांशिक अभिया अनुवांशिक अभियांत्रिकी भी कहते हैं। अब पादप ऊतक संवर्धन क्या है, जिसे हम इस तरह देख सकते हैं, जैसे ये एक संवर्धन माध्यम मैंने यहाँ दिखाया है। संवर्धन एक मीडियम होता है जिसमें वे सारे पोषक तत्व उपलब्ध होते हैं जो किसी एक ऊतक की वृद्धि के लिए आवश्यक होते हैं। ऊतक क्या है? ऊतक एक समान संरचना और कार्य करने वाली कोशिकाओं का समूह होता है। तो हम उसे इस तरह एक माध्यम में उन सारे पोषक तत्वों को डालकर उसकी वृद्धि कर सकते हैं और उससे हम फिर जो चाहें, जैसे कुछ दवाइयाँ हैं, कुछ रसायन हैं, ये प्राप्त कर सकते हैं।
अनुवांशिक अभियांत्रिकी जो है, इसमें क्या होता है, इसमें हम जो अनुवांशिक पदार्थ है जैसे डीएनए, जिसे हम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल कहते हैं, या जो जीन्स होते हैं उनमें हम मनोवांछित बदलाव करके हम जैसे अभी हमारी जो डिमांड है या जो हमारी ज़रूरत है उसे पूरा करने के लिए हम उनके जो अपने अनुरूप हम उनमें जो बदलाव लाते हैं, जो चेंजेस हम लाते हैं, उससे हम इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे हम अब कुछ यहाँ बात कर रहे हैं कि खाद्य नीति जो है इसमें वृद्धि की जो कार्य नीतियाँ हैं वो क्या-क्या हो सकती हैं। यहाँ मैंने लिखा है, देखिए आप। पहला है पशुपालन, जिसे हम एनिमल हस्बेंड्री भी कहते हैं अंग्रेजी में। दूसरा है पादप प्रजनन, प्लांट ब्रीडिंग। तीसरा है एकल कोशिका प्रोटीन, जिसे सिंगल सेल प्रोटीन एससीपी कहते हैं। और चौथा है ऊतक संवर्धन, टिश्यू कल्चर। तो ये इन चार खाद्य नीतियों में जो वृद्धि लानी है उनकी चार ये जो कार्य नीतियां हैं, आइए एक के बाद इन एक हम इस पे चर्चा करते हैं। सबसे पहले है पशुपालन, एनिमल हस्बेंड्री। पशुपालन नाम से ऐसा लगता है कि अगर हम इसका शब्दों को तोड़ें तो पशु और पालन मतलब पशुओं का पालन करना, पर ये केवल पशुओं का पालन ना होकर इसमें हमें उनकी देखभाल, फिर उनके प्रजनन, इन सारी बातों को शामिल करना है। अगर मैं कहूँ कि हम इसमें सबसे पहले जैसे कुछ चीज़ें हैं, कुछ जीव जंतु हैं जिनका हम पालन करते हैं, तो क्यों ये इसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ी? क्योंकि ये एक आजीविका के साधन के अलावा जो हमारी डिमांड है या जिस जो हमारी ज़रूरतें हैं उसे पूरा करना है। जैसे आपको मैंने अभी बताया कि जनसंख्या वृद्धि जो हो रही है उसमें भोज्य पदार्थों की कमी हो रही है, तो इनके द्वारा भी हम उस कमी को पूरा कर सकें। इसके अलावा इसमें पशुपालन में हमको आ, सब कुछ आ, प्रबंधन की बात करनी है, क्योंकि आजकल प्रबंधन जो है वो हर जगह है, आप देख रहे हैं, और उचित प्रबंधन से ही हम आने वाली समस्याओं का निराकरण कर सकते हैं, उचित पशुओं की देखभाल कर सकते हैं, उनके खाद्य जो है पदार्थ उस पर बात कर सकते हैं। सो ऐसी बहुत सी बातें हैं जो इस प्रबंधन में की जाती हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं डेयरी फार्म प्रबंधन।
पशुपालन, जैसा कि ये शब्द आपको दिख रहा है, अगर इसे हम तोड़ कर देखें तो हमें लगता है कि पशुओं का पालन मतलब पशुपालन, परंतु ये ऐसा नहीं है। पशुपालन जो शब्द है इसमें पशुओं की देखभाल और उनका प्रजनन, इनको भी शामिल किया गया है। यहाँ पर हम देखें कि जो हम किसान हैं उनके पास पशुधन भी होता है। पशुधन क्या, जैसे आपको पता होगा, जैसे जो जानवर वो पालते हैं वो उनका एक तरह से पशुधन है। इसमें हम किन जानवरों को शामिल करेंगे, आइए देखें। इसमें है गाय, भैंस, बकरी, भेड़, ऊंट, सुअर, घोड़ा इत्यादि। ये सारे जानवर जो है ये मनुष्य के लिए लाभप्रद है, क्योंकि इनके उत्पाद जो है वो किसानों को या जो इनको पालते हैं उनके लिए लाभप्रद होता है। अब यहाँ पर हम इसमें कुक्कुट पालन और मत्स्य पालन को भी शामिल कर सकते हैं। तो कुक्कुट पालन में हम मुर्गियों मुर्गों की बात करेंगे और मत्स्य पालन में हम ज़रूरी नहीं कि केवल मछलियाँ हों, उसमें कुछ मृदुकवची जिन्हें हम मोलस्क कहते हैं और क्रिस्टेशियाई जैसे केकड़ा जिसे हम क्रैब कहते हैं इंग्लिश में, या झींगा जिसे हम प्रॉन कहते हैं, उनको भी शामिल किया गया है। आपने देखा होगा कि प्राचीन काल से मनुष्य जो है वो आ, इसके अलावा जिन जंतुओं का पालन करते आया है उनकी भी हम एक बार सूची देख लेते हैं। इधर देखेंगे आप, मधुमक्खी, रेशम कीट, झींगा, केकड़ा, मछलियाँ, पक्षी, सुअर, भेड़, ऊंट, घोड़ा इत्यादि। अब सदियों से जो प्राचीन काल से मनुष्य इनका पालन करते आ रहे हैं, इनसे क्या फ़ायदे हैं? हमको पता है कि इनके उत्पादों से, जैसे हम देखते हैं कि कुछ रेशम कीट है उससे रेशम प्राप्त करना, पक्षियों से उनके अंडे और मांस प्राप्त करना, मधुमक्खी जो है इससे शहद मिलता है जो आयुर्वेद की दवाइयों में भी इस्तेमाल होता है, मोम भी प्राप्त होता है। तो ये सारे उत्पाद जो है ये फ़ायदेमंद है। अब अगर विश्व पटल पर हम इसकी बात करते हैं तो 70% से अधिक पशुधन जो है वो केवल भारत और चीन में उपलब्ध है। पर जब हम इन विश्व फार्म उत्पादों के संदर्भ में बात करते हैं तो इन देशों का योगदान मात्र 25 प्रतिशत है। तो क्या ये सही है? नहीं है। तो हमें क्या करना चाहिए? हमें जो ये पारंपरिक पद्धतियाँ हैं, इनके अलावा भी कुछ अन्य पद्धतियों को या नई कार्य नीतियों को, नई तकनीकों को इस्तेमाल करना होगा, शामिल करना होगा, ताकि हम इनकी गुणवत्ता, इनकी उत्पादकता जो है उसे सुधार पाएँ। और ये नई प्रौद्योगिक नीतियाँ या कार्य नीतियाँ कौन-कौन सी हैं, उस पर हम बात करते हैं। ये नीतियाँ हैं डेयरी उद्योग। डेयरी उद्योग में उन पशुओं का पालन किया जाता है जिससे हमें दुग्ध और उससे उसके उत्पादन जो है वो प्राप्त होते हैं। अब ये भी एक पशु प्रबंधन है जिसे मानव खपत के लिए हम दूध जो है तथा उसके उत्पाद को प्राप्त करते हैं। अगर मैं आपसे कहूँ कि आप डेयरी में कौन-कौन से जानवरों को पाला जाता है या रखा जाता है, इसकी एक सूची बनाएँ, तो आप उनमें किन जानवरों को शामिल करेंगे? आप इन जानवरों को शामिल करेंगे जैसे गाय, भैंस, बकरी, जिनसे दूध हम प्राप्त करते हैं। इसके अलावा अगर मैं कहूँ कि उन उत्पादों की भी सूची बनाइए जो दूध से बनते हैं, तो आप उसमें जाहिर सी बात है दही, देखेंगे इधर मक्खन, मट्ठा, पनीर, खोआ, घी आदि उत्पादों को शामिल करेंगे। हम जब इस प्रबंधन की बात करते हैं, डेयरी प्रबंधन की, तो हम ये देखते हैं कि उसके लिए कुछ मूलभूत ज़रूरतें हैं या आवश्यकताएं हैं जिनका पालन करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि हमारा जो मुख्य उद्देश्य है इसके पीछे वो ये है कि हम जो ज़रूरतें हैं उसे पूरा कर सकें, साथ ही साथ हम पशुओं की उचित देखभाल कर सकें, ये डेयरी जो प्रबंधन कर रहा है उसको लाभप्रद भी हो। तो ये सारे उद्देश्य जो है इसकी पूर्ति करने के लिए हमें जिन बिंदुओं पर मुख्यतः फोकस करना होगा वो इस प्रकार है। सबसे पहला है नस्ल। हम जिन पशुओं का पालन इस डेयरी में करेंगे उनकी नस्लें जो हैं वो उन्नत किस्म की होनी चाहिए। उन्नत से यहाँ मतलब है कि उनकी जो दुग्ध उत्पादन की क्षमता है वो बहुत अधिक होनी चाहिए। इस समय इन नस्लों को जब हम लाते हैं, जैसे आपने बहुत सी नस्लों के बारे में सुना होगा, मुर्रा, सहीवाल, तो ऐसी जो नस्लें हैं इनमें एक खास बात का ध्यान हमें ये रखना होगा कि ये जलवायु के अनुरूप हो। जैसे बहुत ठंडी जगह वाली नस्लों को अगर आप गर्म वाली जगह में लाकर डेयरी फार्म में रखते हैं तो वो हो सकता है कि उस वातावरण में अनुकूलित ना हो और वो शायद अच्छा रिस्पॉन्स ना दे। तो हमें जलवायु जो है उसका विशेष ध्यान रखना होगा जब हम इन नस्लों का चयन करते हैं। उसके बाद हम जो मुख्य बिंदु है इसका दूसरा वो ये कि उनमें रोग प्रतिबंध जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वो अच्छी होनी चाहिए ताकि वो छोटे मोटे रोगों से जल्दी ग्रसित ना हो और स्वस्थ रहें। इसका हमें विशेष ध्यान रखना होगा। समय समय पर उनका वैक्सीनेशन जो है वो कराना होगा। इसके अलावा उनके रहने की या जो आवास होता है उनका, उसकी व्यवस्था बहुत अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि आवास में देखना होगा कि प्रकाश पूरा आ रहा है या नहीं, आ, हवा जो है वो आ रही है या नहीं, बहुत ज़्यादा वहाँ पर साफ़ सफाई की ज़रूरत है। रोज़ साफ़ सफाई, नियमित साफ़ सफाई जो है वो होती रहना चाहिए और नियमित साफ़ सफाई के लिए हमें जल की अत्यधिक आवश्यकता होगी, तो जल आपूर्ति पर भी हमें विशेष ध्यान देना होगा। इसके अलावा उनके चारे की व्यवस्था, जो पशु चारा होता है, अब ये पशु चारा है ये दो चीज़ों पर मुख्यतः निर्भर होता है। एक होता है कि कितनी मात्रा में हम उन पशुओं को चारा दें, किस किस समय दें, उचित समय का प्रबंधन भी होना चाहिए। उसके अलावा ये वैज्ञानिक तरीका होना चाहिए कि हम जब उन्हें भोजन दे रहे हैं या उनको जो पशु का चारा डाल रहे हैं तो वो उचित मात्रा में हो और वो पौष्टिक हो, वैज्ञानिक तरीके से हो और वो गुणवत्ता युक्त हो, ताकि वो हमें एक अच्छा उत्पाद दे सकें। फिर पशु चिकित्सक, ये पशु चिकित्सक जो है ये नियमित जांच के लिए, पशुओं की नियमित जांच के लिए वहाँ आते रहे, विजिट देते रहे और अगर कोई पशु जो है किसी रोग से ग्रसित है या आ, उसे अलग रखने की आवश्यकता है, क्योंकि बहुत से रोग ऐसे होते हैं जो वायरस से या जिसे हम विषाणु कहते हैं, जीवाणु कहते हैं, उनसे वो संक्रमित होते हैं, तो एक पशु से वो दूसरे पशु पशु को जो है बीमार कर सकते हैं। तो हमें वो भी ध्यान रखना होगा कि अगर पशु चिकित्सक आते हैं और इन रोगों की जांच कर पता कर लेते हैं तो उस पर्टिकुलर पशु को हम अलग रख सकें, आइसोलेट कर सकें। फिर हम देखते हैं कि जो दुग्धीकरण की व्यवस्था है या जब उसके उत्पादों जो है उसके भंडारण जो है वो, इसके अलावा हम देखें कि परिवहन के दौरान जब एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट होती है ये जो उत्पाद हैं, तो उस समय हमें बहुत साफ सफाई की आवश्यकता है। हालांकि आज के दौर में हम बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुके हैं, तो ये सारी जो प्रक्रियाएं हैं ये यांत्रिकी हो गई हैं जो सीधे तौर पे किसी मनुष्य के संपर्क में नहीं आती है, तो इसमें हमें ज़्यादा यांत्रिकी होने से बहुत ज़्यादा व्यवस्था करने की आवश्यकता नहीं होती, पर फिर भी हमें इन सारी बातों का ध्यान रखना होगा। इसके अलावा हम एक व्यक्ति जो है जिसे निरीक्षक के तौर पे रखें वहाँ पर, ताकि वो सारी बातें रिकॉर्ड कर सके, एक पर्टिकुलर रजिस्टर वो मेंटेन करे जिसमें वो समय, दिनांक, दिन नोट करें और अगर क्या समस्याएँ उत्पन्न हो रही हैं, उस समस्या का हम समाधान कैसे करें, ये सारा रिकॉर्ड जो है वो अपने रजिस्टर में रखें ताकि हम आगे उसे उचित समय पर इस्तेमाल कर सकें। इसके अलावा सबसे अच्छा होगा कि हम किसी डेयरी फार्म में जाकर वहाँ पर इन सारी बातों का जो है निरीक्षण करें, एक विज़िट दे, पास में कोई स्थित अगर है आपके डेयरी फार्म तो वहाँ जाएं, विज़िट करें और फिर वहाँ पर से आप इन सारे ज्ञान को प्राप्त कर सकें। तो डेयरी फार्म जो है वो एक आ, ऐसा आवास होना चाहिए जो आ, उन पशुओं के अनुरूप हो, जहाँ पर रोग मुक्त हो, हवा अच्छी हो, जल व्यवस्था हो। इन सारी बातों का हम ध्यान रख के एक अच्छा डेयरी फार्म जो है वो विकसित कर सकते हैं। कुक्कुट पालन, जिसे हम पोल्ट्री भी कहते हैं, एक्चुअली कुक्कुट पालन या कुक्कुट फार्म प्रबंधन जो होता है, इसमें हम उन कुक्कुट आदि या बतख या गीस या फिर टर्की, ये जो मुर्गी मुर्गा, इन सबको शामिल करते हैं। तो इनसे हम क्या करते हैं, उत्पाद जो है इससे मानव खपत के लिए हम मांस तथा अंडे प्राप्त करते हैं। इसका प्रबंधन भी हम उसी तरह करते हैं, बहुत कुछ स्टेप्स जो हैं वो उसी तरह है जैसे कि हमने डेयरी फार्म में किया था। यहाँ पर हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना होगा, यहाँ पर हम उन बातों का ही ध्यान रखते हैं जैसे कि आवास व्यवस्था। आपको पता होगा कि आवास जो है इनका एक रैक नुमा होता है जिसमें बहुत सी मुर्गियों को एक साथ रखा जाता है और इनके भी हमें चारे की, प्रकाश की, हवा की जो व्यवस्था है वो वैज्ञानिक तरीके से होनी चाहिए, इसका विशेष ध्यान रखना होगा। इसके अलावा अगर हम देखें तो इसमें हमें नस्लों पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ पर जैसे कुछ नस्लें जो हैं लेग हॉर्न, जैसा कि आप देख रहे हैं एक उदाहरण के तौर पे, तो ऐसी नस्लों का पालन हमें इनमें करना चाहिए। इनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता, इनका भी वैक्सीनेशन होता है और जैसा कि आज जो है बाज़ार की जो मांग है उसके अनुरूप जैसे ज़्यादा मांस हो तो इन्हें कुछ एंटीबायोटिक्स जो है, जो इन्हें रोग से बचाए या इनके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता को विकसित करें तो उसका हमें ध्यान रखना होगा। कुछ वैक्सीन्स जो हैं वो देनी होगी ताकि ये रोगों से लड़ सके। ज़्यादा मांस उत्पन्न करने वाली हो, फ्लैशी हो, इसका भी विशेष ध्यान रखना होगा। फिर इनके चारे की कि इन्हें हम खाने में क्या दें, इनकी भी डाइट होती है कि जो वैज्ञानिक तरीका है उसी के अनुरूप दें ताकि ये आ, स्वस्थ रहें और ये हमें उत्पादों में या उनके जो मांस की रिक्वायरमेंट है उसे वो पूरा कर सकें। इसके अलावा इनके जो फार्म है, पोल्ट्री फार्म है, इसमें भी एक पशु चिकित्सक आए जो इनकी विशेष ध्यान रखे। अगर ये किसी रोग से ग्रसित है तो आपको पता होगा, आपने शायद सुना भी होगा कि बर्ड फ्लू अभी रिसेंटली हुआ था, तो आपने देखा होगा कि बर्ड फ्लू का एक विपरीत प्रभाव जो है बहुत पड़ा था मार्केट पे कि लोगों ने मांस और अंडे जो है वो खाना या उसकी जो खपत है वो बहुत कम हो गई थी। तो उससे जो है जो पोल्ट्री फार्म वाले लोग थे उनको काफ़ी नुकसान का सामना करना पड़ा। पर बर्ड फ्लू जो है ये एक विषाणु जनित रोग है। जैसे फ्लू होता है ह्यूमन बींग्स में या मनुष्य में, वैसे ही ये पक्षियों में होने वाला रोग है जो विषाणु के द्वारा हवा द्वारा फैलता जाता है। तो हमें उस समय विशेष ध्यान ये रखना होगा कि जो पक्षी इस रोग से ग्रसित है उसे हम अलग कर दें, आइसोलेट करें, ताकि जो बाकी पक्षु है, पक्षी हैं साथ वाले वो इस रोग से ग्रसित ना हो। तो ये विशेष सावधानी जो है वही कर पाएगा जिसे इसका ज्ञान हो। इसीलिए वैज्ञानिक तरीकों की और चिकित्सकों की आवश्यकता जो है इस फार्म में विशेष तौर पे होती है। आप एक पोल्ट्री फार्म में भी अगर विजिट करें तो आप देखेंगे कि उनकी जो व्यवस्था है वो बहुत एक वैज्ञानिक तरीके से होती है, जहाँ पर लाइट होता है। आपने देखा होगा जो चूज़े निकलते हैं तो आर्टिफिशियली वहाँ टेम्परेचर को मेंटेन करना है तो वो लाइट के द्वारा उतनी वार्मथ जिसे गर्माहट हम कहते हैं वो प्रदान की जाती है। तो ये सारे वैज्ञानिक तरीके हैं जिसे सीखने की आवश्यकता है ताकि ये जो पोल्ट्री फार्म प्रबंधन है ये भी एक बहुत अच्छा फ़ायदेमंद सौदा साबित होगा।
पशु प्रजनन। पशु प्रजनन पशुपालन का एक महत्वपूर्ण पहलू है। पशु प्रजनन का उद्देश्य पशुओं के उत्पादन को बढ़ावा देना तथा उनके उत्पादों की वांछित गुणवत्ता में सुधार करना है।
हम नस्ल शब्द से क्या समझते हैं? पशुओं का वह समूह जो वंश तथा सामान्य लक्षणों जैसे सामान्य दिखावट, आकृति, आकार, संसरूपण आदि के समान हो, एक नस्ल कहलाते हैं। एक ही नस्ल के पशुओं के मध्य जब प्रजनन होता है तो वह अंत प्रजनन कहलाता है, जबकि भिन्न भिन्न नस्लों के मध्य प्रजनन कराया जाए तो वह बहिःप्रजनन कहलाता है। अंत प्रजनन अंत प्रजनन का अर्थ एक ही नस्ल के अधिक निकटस्थ व्यक्ति के मध्य चार से छह पीढ़ी तक संगम होना है। प्रजनन की कार्यनीति इस प्रकार है। एक नस्ल से उत्तम किस्म का नर तथा उत्तम किस्म की मादा को पहले अभिनिर्धारित किया जाता है तथा जोड़ों में उनका संगम कराया जाता है। ऐसे संगम से जो संतति उत्पन्न होती है, उस संतति का मूल्यांकन किया जाता है तथा भविष्य में कराए जाने वाले संगम के लिए अत्यंत ही उस उत्तम किस्म के नर तथा मादा की पहचान की जाती है। पशुओं में श्रेष्ठ मादा, चाहे वह गाय अथवा भैंस हो, प्रति दुग्धीकरण पर अधिक दूध देती है। दूसरी ओर सांडों में श्रेष्ठ अन्य नरों की तुलना में श्रेष्ठ किस्म की संतति उत्पन्न कर सकते हैं। बहिःप्रजनन बिना किसी संबंध वाले पशुओं के मध्य होने वाले प्रजनन ही बहिःप्रजनन कहलाते हैं। इसमें एक नस्ल की अथवा भिन्न भिन्न नस्लों अथवा भिन्न प्रजातियों की व्यष्टियाँ भाग लेती हैं। बहिःसंकरण एक ही नस्ल के भीतर पशुओं के संगम की यह क्रिया बहिःसंकरण कहलाती है, परंतु इसमें चार से छह पीढ़ियों तक दोनों ओर की किसी भी वंशावली में उभय पूर्वज नहीं होना चाहिए। इस संगम के परिणाम स्वरूप जो संतति उत्पन्न होती है, वह बहिःसंकरण कहलाती है। संकरण इस विधि में एक नस्ल की श्रेष्ठ नर और दूसरी नस्ल की श्रेष्ठ मादा के साथ संगम कराया जाता है। संकरण दो विभिन्न नस्लों के वांछनीय गुणों के संयोजन में सहायक होता है। संतति संकर पशुओं का प्रयोग व्यापारिक स्तर पर उत्पादन के लिए किया जा सकता है।
हिसरडेल भेड़ की एक नई नस्ल है, जिसका विकास पंजाब में बीकानेरी एवीज भेड़ तथा मैरिनो रेम्स मेढ़ा या मेष के बीच संगम कराने से हुआ। अंतःविशिष्ट संकरण। इस विधि में दो विभिन्न प्रजातियों के नर तथा मादा पशुओं के मध्य संगम कराया जाता है। कुछ मामलों में संतति में दोनों जनकों के वांछनीय गुण सम्मिलित हो जाते हैं तथा इस संतति का पर्याप्त आर्थिक महत्व होता है, जैसा कि खच्चर। कृत्रिम वीर्य सेचन, जिसे हम आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन भी कहते हैं, इसका प्रयोग करते हुए नियंत्रित प्रजनन प्रयोगों को संपन्न कराया जाता है। जिस नर का चयन एक जनक के रूप में किया गया हो, उसका वीर्य एकत्रित करके प्रजनक द्वारा चयनित मादा के जनन पथ में अंतःक्षेप कर दिया जाता है। वीर्य का प्रयोग तुरंत किया जाना चाहिए या इसे हिमीकृत कर बाद में प्रयोग में लाना चाहिए। संकरों के सफल उत्पादन में सुधार लाने के लिए अन्य विधियों का भी प्रयोग किया जाता है। मल्टीपल ओव्यूलेशन एम्ब्रियो ट्रांसफ़र, भ्रूण अंतरण तकनीक, जिसे MOET भी कहा जाता है, यह तकनीक गौ पशुओं में सुधार का एक कार्यक्रम है। प्राकृतिक प्रजनन तथा कृत्रिम वीर्य सेचन विधि अपनाने पर भी अक्सर सफलता की दर कम हो जाती है। इस कमी को पूरा करने के लिए, अर्थात संकरों में सफल उत्पादन के अवसरों में वृद्धि के अन्य आधुनिक तकनीकों की मदद ली जाती है। गौवंश सुधार का इसी तरह का कार्यक्रम मल्टीपल ओव्यूलेशन एम्ब्रियो ट्रांसफ़र है। इस विधि में एक गाय में पुटक परिपक्वन तथा उच्च अंडोत्सर्जन को प्रेरित करने के लिए जब FSH follicle stimulating hormone दिया जाता है, तब सामान्यतः प्रति चक्र में एक अंडे की तुलना में छह से आठ अंडे उत्पन्न होते हैं। पशु को या तो सर्वोत्कृष्ट सांड, बैल अथवा कृत्रिम वीर्यसेचन द्वारा संगमनित कराया जाता है। आठ से बत्तीस कोशिका अवस्थाओं वाले निषेचित अंडे को बिना शल्य चिकित्सा से प्राप्त कर प्रतिनियुक्त मादा माँ में स्थानांतरित कर दिया जाता है। अनुवांशिक मादा उच्च अंडोत्सर्जन की दूसरी पारी के लिए उपलब्ध हो जाती है।
मधुमक्खी पालन, जिसे हम बी कीपिंग भी कहते हैं, इसे मौन पालन भी कहा जाता है। इसमें हम क्या करते हैं? इसमें हम मधुमक्खियों का पालन करते हैं, जो शहद उत्पादन जो है वो हम इन्हीं से लेते हैं या इन्हीं से प्राप्त करते हैं। और शहद उत्पादन के लिए जब हम मधुमक्खियों के छत्तों का रखरखाव करते हैं, उसे ही हम मधुमक्खी पालन कहते हैं। अब आप सोचेंगे कि शहद के अलावा हम मधुमक्खियों से और क्या प्राप्त कर सकते हैं? जी हाँ, मोम, जिसे हम वैक्स कहते हैं। आपको पता है कि शहद जो है ये एक उच्च पोषक महत्व वाला जो है आहार है और आयुर्वेद में तो इसका खासा महत्व है जो हम सभी से छुपा भी नहीं है, ठीक है। और मोम जो होता है जिसे हम वैक्स कहते हैं, ये जो कांतिवर्धक उत्पाद होते हैं जिसे हम ग्रूमिंग या हम कहें कॉस्मेटिक्स जो होते हैं, उसमें इसका बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है। इसके अलावा वैक्स जो है वो चमक के लिए या हम कहें पॉलिश जो होते हैं उसमें भी इस मोम का जो है इस्तेमाल होता है। अब ये जो इसकी बढ़ती हुई मांग है, तो इसी मांग ने हमें जो है इस ओर आकर्षित किया है और बहुत से लोग जो हैं इसे भी एक लघु कुटीर उद्योग के रूप में अपना रहे हैं। हालांकि इस व्यवसाय के लिए बहुत ज़्यादा ज्ञान की आवश्यकता नहीं है, पर हाँ एक विशेष प्रकार के ज्ञान की आवश्यकता है जो कि बहुत से इंस्टीट्यूट या हम कहें बहुत से संगठन जो हैं वो मधुमक्खी पालन की शिक्षा जो है वो प्रदान करते हैं। अब यहाँ पर आ, हम ये भी देखें कि इसमें बहुत श्रम की आवश्यकता नहीं है, हमने जैसा पहले भी कहा, तो इसे करने के लिए हम कैसे या किन बिंदुओं का पालन करें, तो वो आसान बिंदु क्या-क्या हैं थोड़ा हम देख लें। सबसे पहला है कि हम इन्हें कहाँ पालें या कौन सी जगह इनके पालन के लिए उपयुक्त होगी, तो वो जगह हो सकती है जैसे जंगली झाड़ियाँ, फलों के बगीचे, लहलहाती फसलें जहाँ पर कि बहुत बड़ा कृषि क्षेत्र हो जो, या चारागाह जहाँ पर कि जानवर जो है वो चरने के लिए हम छोड़ते हैं, तो ऐसी जगह इनके लिए उपयुक्त होती हैं। ठीक है, जगह के बाद हम देखें कि इनकी बहुत सी प्रजाति हैं जो प्रजातियां हैं उपलब्ध जिन्हें पाला जाता है, लेकिन सामान्यतः एपिस इंडिका, ये जो आप देख रहे हैं एपिस इंडिका जो है सामान्यतः इसका पालन इसमें किया जाता है। इसके अलावा जो मधु मधुमक्खी के छत्ते होते हैं जिसमें वो रहती हैं, तो उन्हें कहाँ रखा जाए, तो वो हम या तो घर की छतों पर, आंगन में या बरामदों में हम कहीं भी इन्हें रख सकते हैं या इनका उसमें रखकर पालन कर सकते हैं। अब इसमें मैंने कहा कि एक विशेष ज्ञान की आवश्यकता है, तो वो विशेष ज्ञान क्या हो सकता है कि हमें जब इनको पकड़ना है या इन्हें पकड़कर हमें उस छत्ते में डालना है, इनका रख रखाव तो हमें उसके लिए बहुत ज़रूरी है ये जानना कि इनका स्वभाव कैसा है या इनकी प्रकृति कैसे है, उसका ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। इसके अलावा हमें इनका जो प्रबंधन है वो अलग अलग मौसम में अलग अलग होता है तो मौसम के अनुरूप इनका प्रबंधन करना वो भी आना चाहिए। इसलिए जो है मैंने कहा कि जो संगठन इसकी विशेष शिक्षा देते हैं उसे अगर कर लिया जाए तो ये एक बहुत अच्छा आ, आ, कहना चाहिए कि बहुत अच्छा हमारे लिए प्रबंधन जो है मधुमक्खी का हम कर सकते हैं। इसके अलावा हम जो चीज़ें इस उत्पाद इससे प्राप्त करते हैं, जैसे मैंने कहा शहद और मोम, तो उसका रख रखाव कैसा हो वो भी हमें आना चाहिए, नहीं तो वो भी खराब होने की संभावना बनी रहती है। अब इसके अलावा एक बहुत अच्छी बात जो है वो ये कि ये जो मधुमक्खियाँ होती हैं ये परागणक जो है पॉलिनेटिंग एजेंट्स के रूप में भी काम करती हैं। तो कुछ फसलें हैं जैसे सूरजमुखी, सरसों, सेब और नाशपाती, खासकर ये जो चार नाम मैंने लिए, इन फसलों के लिए ये जो है परागणक या पॉलिनेटिंग एजेंट का काम करती हैं। तो एक आपको पता है कि परागण की प्रक्रिया में पोलन ग्रेन्स, जिसे हम परागण परागकण कहते हैं, उनका ट्रांसफ़र होता है कि एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर में वो ट्रांसफ़र करने वाले एजेंट का काम करती है। तो अगर ये ऐसी जगह हम इसको रखें या ऐसे फसलों के पास अगर ये काम किया जा रहा है तो उससे क्या होगा कि जो फसल उत्पादन है उसमें बहुत ज़्यादा सुधार होगा। फसल उत्पादन बढ़ेगा तो नेचुरली आय भी बढ़ेगी। तो ये जो एक मधुमक्खी पालन है या जो बी कीपिंग है, ये भी एक अच्छा कुटीर उद्योग जो है वो अस्तित्व में आया है।